अभी हम दिल्ली के ओखला लैंडफिल साइट पर हैं, जहां का दौरा बुधवार को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal ने किया और उन्होंने बताया कि यहां पर जो कूड़ा हटाने का काम है, जो उन्होंने बीती बार जो दौरा किया था और उसके बाद से जो थोड़ा सा है प्रगति है वो धीमी हुई है और उसका कारण उन्होंने बताया कि स्टैंडिंग कमेटी नहीं बन पानी है। दरअसल उन्होंने बताया कि पिछले साल नवंबर में नवंबर तक यहाँ पर 45 लाख मैट्रिक टन के करीब कूड़ा था, जिसको अब तक जो आज उन्होंने दौरा किया तब तक उनका कहना था कि 18 लाख मैट्रिक टन का निष्पादन हो जाना था, लेकिन अभी तक सिर्फ 12 लाख मैट्रिक टन का ही जो है निष्पादन हो पाया है। और इस काम में जो देरी हुई है उसका कारण उन्होंने बताया कि जो एजेंसी है वो काम पूरा नहीं कर पा रही है, तो इसमें दूसरी एजेंसी की ज़रूरत है और उसकी प्रक्रिया जो है वो शुरू कर दी गई है। लेकिन जो चूँकि स्टैंडिंग कमेटी जो दिल्ली नगर निगम का है वो नहीं बन पाई है और वो पूरा मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट में लंबित है और जैसे ही वो मामला सुलझेगा और उसके बाद जब स्टैंडिंग कमेटी बन जाएगी तो दूसरी एजेंसी को हायर कर दिया जाएगा और फिर जब दो एजेंसियां काम करेगी तो इस पूरे काम को अगले साल मई तक पूरा कर लिया जाएगा। आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, ये ओखला लैंडफिल साइट की तस्वीरें हैं जहां पर आप देखेंगे किस तरीके से कूड़ा आपको दिखेगा और यहाँ पर काम के लिए मशीनें वगैरह लगी हुई हैं जो काम कर रही हैं। बता दें जो ओखला लैंडफिल साइट है वो दिल्ली के तीन बड़े लैंडफिल साइट हैं, उसमें से उसमें से एक है ये ओखला लैंडफिल साइट। बता दें भलस्वा, गाजीपुर और ओखला तीन दिल्ली के बड़े लैंडफिल साइट है। इससे पहले उन्होंने जो है इससे पहले उन्होंने जो है भलस्वा में स्थित लैंडफिल साइट का दौरा किया था मुख्यमंत्री ने और वहाँ भी उन्होंने यही बात लगभग बोली थी कि जो स्टैंडिंग कमेटी दिल्ली नगर निगम में नहीं बन पा रही है उसकी वजह से काम में देरी हुई है, दूसरी एजेंसी को हायर नहीं किया जा सक रहा है। और आज भी कमोबेश वही बात उन्होंने बोली और बताया कि ओखला लैंडफिल साइट पर भी अब तक जो है अब अठारह लाख मैट्रिक टन कूड़े का निष्पादन हो जाना चाहिए था, लेकिन 12 लाख ही हो पाया है और काम में देरी का वजह उन्होंने कमेटी का नहीं बन पाना और दूसरी एजेंसी का हायर नहीं हो पाना बताया। और उन्होंने बताया कि जैसे ही स्टैंडिंग कमेटी बनेगी दूसरी एजेंसी हायर की जाएगी और फिर जो इस काम है वो तेज़ी से किया जाएगा और मई तक इस मई 2024 तक पूरा कर लिया जाएगा। वहीं इससे पहले मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal इसी वर्ष मार्च महीने में यहाँ का दौरा किया था, जब दिल्ली नगर निगम में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी थी, थे वो आम आदमी पार्टी के चुन लिए गए थे। तब यहाँ का दौरा करने के दौरान दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal ने कहा था कि 26 सालों में ओखला में लैंडफिल साइट बना है, 26 सालों से यहाँ पर कूड़ा डाला जा रहा था, जिसके बाद यहाँ पर कूड़े का ढेर हुआ है और 2019 से जब यहाँ से कूड़ा उठने लगा है तब से 20 से 25 लाख टन के करीब कूड़ा उठा है और अब यहाँ पर 40 से 50 लाख मैट्रिक टन कूड़ा जो है वो बचा है, जिसको हटाने का कार्य तेज़ी से किया जा रहा है और हम लोग कार्य को और तेज़ कर रहे हैं और 2023 के दिसंबर तक कार्य को पूरा कर लिया जाएगा। लेकिन आज उनके बदले हुए सुर थे और उन्होंने इस काम में जो देरी हुई उसका खमियाजा स्टैंडिंग कमेटी का नहीं बन पाना बताया और एक तरीके से अलग तरीके से बयान जो है वो देते हुए नजर आए, जबकि उन्होंने मार्च महीने में दावा किया था कि हम काम को तेज़ कर रहे हैं और दिसंबर तक जो है काम को पूरा कर लिया जाएगा और यहाँ से कूड़े का निष्पादन कर दिया जाएगा। लेकिन आज की उनके बातों से ऐसा लगा कि उन्होंने कोई एक निश्चित समय सीमा नहीं बता पाए और उन्होंने गोलमोल जवाब दिया कि अगली एजेंसी आएगी, जब स्टैंडिंग कमेटी का मामला सुलझेगा तो दूसरी एजेंसी हायर की जाएगी, तब जा कर के यहाँ से कूड़े का जल्दी से निष्पादन होगा और फिर ये हट जाएगा। उन्होंने बताया कि मई 2024 तक जो लक्ष्य है उस दिशा में कार्य कर रहे हैं और दिस, और उस दिशा में हमारा काम चल रहा है। लेकिन कोई एक एथेंटिक समय सीमा मुख्यमंत्री आज भी नहीं बता पाए, चूँकि जो स्टैंडिंग कमेटी का मामला है वो सुप्रीम कोर्ट में लंबित है और जब तक उसका फैसला नहीं आता तब तक वो नहीं बन पाएगा। इसका मतलब है कि जब तक दूसरी एजेंसी हायर नहीं हो पाती है तब तक यहाँ से कूड़ा नहीं हट पाएगा। बता दें, बीते जो दौरान था उस दौरान उनका सीधा यही कहना था कि हम लोग काम तेज़ी से कर रहे हैं और यहाँ से कूड़े के निष्पादन का कार्य जो है वो इस वर्ष 2023 के दिसंबर तक पूरा कर लिया जाएगा। लेकिन अब ये कूड़े का पहाड़ हटता हुआ फिलहाल में नज़र नहीं आ रहा है। आशुतोष कुमार, दिल्ली तक।